समझे बिना किसी को पसंद ना करो और समझे बिना किसी को खो भी मत देना क्यूंकि फिक्र दिलों में होती है सब्दों में नहीं और गुसा सब्दों में होता है दिल में नहीं होता है इंसान का नहीं उसके अच्छे सुभाव का महत्व होता है और न कोई पर भर में जीत लेता है और कोई सालों सालगा कर भी नहीं जीत पाता है गिरगीट मुहाल देखकर रंग बदलता है और इंसान मौका देखकर रंग बदलता है दुनिया में सबसे भाग्यसाली वही है जिसके पास भोजन के साथ भूख है बिष्टर के साथ निंद है और धन के साथ धर्म भी है उस इंसान से हमेशा दूरी बनाए रखें जिस इंसान को खुद ही गलती नजर नहीं आती हो जिसका विस साथ दो खुलियाम दो बिरोधी कहलाओगे लेकिन गदार नहीं कहलाओगे सव दुस्मन बने हमारे तो किसी ने कुछ न कहा एक हमसफर क्या बनाया हजारों अंगुलिया उठ गए या दास्त का कंजोर होना इतनी भी बुरी बात नहीं है बेचैन रहते हैं वह लोग जिने हर बात याद रहती हैं इसक ओ खेल नहीं जो छोटे डिलवाले खेलें रूप तक काप जाती हैं सदमे सहते तसहते राहें जिन्दगी में या कहानी सभी की हैं हमराज कोई और हैं हमसफर कोई और हैं सराग की बोदल सी हैं या इमंदारी भी कोई छोड़ता नहीं और कोई छुता तक नहीं लोग चेहरे को साफ रखते हैं जिस पर लोगों की नजर होती हैं लेकिन दिल और कर्म साफ नहीं रखते जिस पर भगवान की नजर होती हैं दुनिया में इन तरह के लोग होते हैं दुसरों के दुख से दुखी और दुसरों के सुख से दुखी और बीना बाद खा मखा दुखी भी होते हैं इनसान बड़ा हुआ तो बजबन भूल जाता हैं साथी हुई तो माता पिता को भूलता हैं बच्चे हुए तो भाई बहान को भूल जाता हैं अमीर हुआ तो करीगी को भूल जाता हैं और जब ब्रिद अवस्था में आता हैं तो भूली हुई पुरानी सब बातों को याद कर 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 रोते रहता हैं दुनिया में लाखों पेड़ की लहरियों की देन हैं वह खुरात के लिए भी जमीन में छुपा देती हैं और फिर जगा भूल जाती हैं अच्छे कर्म कीजिए और भूल जाइए समय आने पर वह भलेंगे जरूर एक न एक के आपका समान उन सब्दों में नहीं हैं जो आपके सामने कहे गए बलकि उन सब्दों में हैं जो आपकी अनकुस्थिती में आपके लिए कहे जाते हैं सब्द मुख्त मिलते हैं आप जीस तरह उनका प्रियोग करेंगे वैसे ही आपको कीमत चुकानी पढ़ती हैं जरूरत पढ़ने पर तूटे रिष्टे भी जुड़ जाते हैं दूसरों के साथ वह ब्योहार ना करो जो तुम्हें अपने लिए पसंद ना हो खिचड़ी अगर बर्तन में पके तो बिमार को ठिक कर देती हैं और यदि बिमार में पके तो इनसान को ही बिमार बना कर लग देती हैं कुछ साहन करना भी सिखना चाहिए क्योंकि हम में भी ऐसी बहुत सी कमिया हैं जिने दूसरे साहन करते हैं जिन्दगी तो अपने दम पर ही जी जाती हैं दूसरों के दम पर तो सिर्फ जनाजे उठाए जाते हैं जनाब अज्यानी जर्ती गल्ती छुपा कर बड़ा बनता है और ज्यानी जर्ती गल्ती मिटा कर बड़ा बनता है या मौत भी अजीब चीज हैं यारों एक दिन मरने के लिए पूरी जिन्दगी जीना परता है किस्मत हमारे हाथ में नहीं है पर फैसले हमारे हाथ में तो जरूर है किस्मत हमारे फैसले को नहीं बदल सकती पर फैसले हमारे किस्मत को तो जरूर बदल सकती कुंडिली में सनी और दिमाग में मनी और जीवन में दुस्मनी ये तीनों हानी कारक होती जो देटे नहीं थे जब आप उनके भी सलाम आने लगते हैं वक्त बदलता है तो निम पर भी आम आने लगते हैं जो इस दुनिया में नहीं मिलते वो फिर किस दुनिया में मिलेंगे जनाब बस यही सोचकर रव ने एक दुनिया बनाए जिसे हम करते हैं खाबों की दुनिया आपके खुशियों में वह लोग सामिल होते हैं जिने आप चाहते हैं लेकिन आपके दुख में वह लोग सामिल होते हैं जो आपको चाहते हैं किसी एक जगा बहुत ही सुन्दा सुविचार लिखा था दुनिया में अगर कुछ छोड़ने जैसा है तो दूसरों से उमिद छोड़ दो खोई होई दौलत भूली होई विद्या फिर भी लोट सकते हैं पर खोया हुआ समय फिर कभी नहीं लोटता सारी जिंदिगी रखा है रिष्टों का भरम मैने लेकिन सच तो यह है कि खुद के सिवा कोई अपना नहीं संसार में सुई बन कर रहें कैंची बन कर नहीं सुई दो को एक कर देती है और कैंची एक को दो कर देती है दोस्तों अगर आपको यह हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज आप हमारे चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करने सर्थ धन्यवाद